ऐसलाम आएक्म स्टुरींट्स Państva आज का जो question है वह हम question number 6 और question Room 6 यह assignment 6 है assignment में यह question 6 चैपर 11 से connected है और यह Gas Law मेंसे एक law का नमेरिकल है तो पड़ते भी हैं और सासा इसका डाटा भी बनाते हैं और साइंटेस स्टोड 22 ग्रैम ऑफ गैस इसका मतलब मास गेवेन है आपो इस 22 ग्रैम इन अ तैंक एट 1280 एम एट्मोस्फेर तो एट्मोस्फेर इस दे उनिट आफ प्रैशर तो इस 1200 एट्मोस्फेर तो आपको यहां दो प्रैशर गिवेन है इनिश्यल और फाइनल ओके क्याकुलेटना मास ऑफ गैस इसकेपड अब देखें यह एम वन है इसका मतलब गैस लीकेज के वैसे मास कम होकर हो गया होगा यह मालूम करना है और फिर पताना है कि कितनी गैस इसकेप हुई है जिसके वैसे मास हो चुका होगा तो इस यह कंडिशन यानि यह आपको गिवेन है सब कुछ रिक्वाइट मास है और साती साथ वॉल्यूम के बारे में कुछ बताया नहीं गया है बड़ हमें पता है कि कंटेनर का वॉल्यूम चेंज नहीं हो रहा इसका कंटेनर का वॉल्यूम सेम एट मीज वी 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 तो सॉलूशन स्टार्ट करते हैं इसका तो फ्रॉम बॉल्यूट इस पीवन वीवन इकोज पीडोवीटू अगर मास भी इंकूड होगा तो मास को भी फॉमुले का इससा बनाएंगे बाइगे बाइट इस आप डेरिवेशन में सुझा के चेक कर सकते हैं नाव जो चीज़े मुझे पता हैं वो मैं पुट कर देता हूं जस लाइक प्रेशर पीवन इस 1200 and V1 is V and mass is 22 gram ऐसे ही प्रेशर पीटू इस 950 वीटू इस अगें V and M2 मुझे फाइंड आउट करना हैं शिफ्टिंग करनें M2 अहां चला जाएगा और प्रेशर इस तरफ आजाएगा 22 भी उपर इसके तरफ चला जाएगा ओके वी से भी कैंसल ना इतल एंटू इस एक्वोस्टू 22 x 950 दिवाइड बाइ 1200 इसको आप सिंप्लिफाइ करें और M2 आपके पास आजाएगा 17.42 ग्रैम तो मुझे वैसे M2 फाइंड आउट करना था लेकिन एक्शली जो रिक्वार्मेंट है वो डेल्टा एन M2 इस 17.42 ग्रैम इस चेंज ऑफ मास यह कितना मास और गैस एमिट हो गया है या लीक कर गया है किसमें से कंटेनर में से इस अप्रोक्सिमेटली 4.58 ग्रैम उफ मास चोके लीकेच के वैसे बहार निकल गया है इसकेप कर चुका है ओके ओफ़ुली यह आपो समझ में आया होगा थैंक्यू